हेलो गाइस, तो चलो अब हम अपना चैप्टर नंबर टू का टॉपिक नंबर टू स्टार्ट करेंगे। इससे पहले मैंने सारे एस डी एल सी के मॉडल्स के बारे में बताया था, अगर आपने वो नहीं देखी है आपको आई बटन के अंदर लिंक मिल जाएगा उस वीडियो का, और या फिर playlist अगर देखनी है तो नीचे कंप्लीट playlist का लिंक भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो टॉपिक है हमारा कि टेस्ट लेवल या Phases of Testing क्या होते हैं, उसको हम अपने कवर करेंगे। तो बेसिकली चार तरीके की फेजेस देखने को मिलते हैं टेस्टिंग के अंदर, और यही ऑर्डर रहता है। इस ऑर्डर से रिलेटेड ISTQB में क्वेश्चन पूछा जाता है, पहले सिस्टम आया या पहले कंपोनेंट आया, या एक डायग्राम दे देंगे, उस डायग्राम में से कौन सा सही है। जैसे कंपोनेंट एक फोल्ड डब्बा बना देंगे, सेकंड एक बॉक्स इंटीग्रेशन का, थर्ड बॉक्स सिस्टम का और फोर्थ बॉक्स एक्सेप्टेंस का, कि कौन सा ऑर्डर सही है, ए वाला, बी वाला, सी वाला या कौन सा। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। अब इनमें क्या होता है उनको देखते हैं। सबसे पहले आता है कंपोनेंट टेस्टिंग क्या होती है। देखो, कंपोनेंट टेस्टिंग को समझने के लिए बड़ा ईजी है। कंपोनेंट टेस्टिंग क्या होता है कि हर एक कंपोनेंट की टेस्टिंग करना आपका कंपोनेंट टेस्टिंग कहलाता है। कंपोनेंट हमेशा जब डेवलपर होता है, डेवलपर ने अपने एंड पे कोई भी मॉड्यूल या फिर प्रोग्राम जो भी यूनिट है उसकी टेस्टिंग कर चुका है, उस यूनिट की टेस्टिंग कर लिया, अब आपको प्रोवाइड किया गया है उस मॉड्यूल को, तो आप उसकी टेस्टिंग जब आप करते हो तो वो कंपोनेंट टेस्टिंग कहलाती है। इसलिए इसका दूसरा नाम यूनिट टेस्टिंग भी होता है, मॉड्यूल टेस्टिंग भी होता है, प्रोग्राम टेस्टिंग भी होता है। अब यूनिट टेस्टिंग होता है ना, दो तरीके से डिवाइडेड किया जाता है, एक डेवलपर के पर्सपेक्टिव से, एक टेस्टर के पर्सपेक्टिव से। एक छोटी सी यूनिट है, जैसे मान लो एक वेब पेज है, वेब पेज के अंदर लॉगिन फंक्शनैलिटी है, उसने सिर्फ ये चेक करा कि लॉगिन हो रहा है या नहीं हो रहा, वो उसकी तरफ से यूनिट टेस्टिंग है। लेकिन आपकी तरफ से उस लॉगिन पेज की यूनिट टेस्टिंग क्या होगी कि गलत पासवर्ड डाल के देखना, सही पासवर्ड डाल के देखना, फॉरगॉट लिंक करके देखना, रिफ्रेश करके देखना, लॉगिन करने के बाद दोबारा बैक करके देखना, ये सब आपका एक उस यूनिट की, उस कंपोनेंट की टेस्टिंग वो इस तरीके से वर्क करती है। तो यूनिट डेवलपर के लिए और टेस्टर के रिस्पेक्टिव से दोनों अलग-अलग चीज है। अगर डेवलपर अपनी तरफ से यूनिट टेस्टिंग कर लेता है तो हम कंपोनेंट टेस्टिंग करते हैं, ना कि यूनिट टेस्टिंग। जनरली आपको सुनने को मिलेगा कि यूनिट टेस्टिंग कर लो भाई, तो यूनिट टेस्टिंग नहीं होता, वो कंपोनेंट टेस्टिंग की बोली जाती है। जैसे नोन एज यूनिट और module program testing. If a website has five pages, then testing on each page differently is known as component testing of each phases, usually done after unit testing by developer. ठीक है, it's been isolation form of system. क्यों? क्योंकि हर एक मॉड्यूल की अलग-अलग से टेस्टिंग की जाती है। अब इसके अंदर एक आता है स्टब और ड्राइवर का कॉन्सेप्ट। अब कभी कभार क्या होता है कि जैसे एक लॉगिन पेज है और एक होम पेज है, एक ये लॉगिन पेज है, ए लॉगिन पेज, ये लॉगिन पेज है, ये होम पेज है, ठीक है। अब दो कॉन्सेप्ट होते हैं, एक होता है स्टब, एक होता है ड्राइवर। कि अगर जिस कंपोनेंट की आपको टेस्टिंग करनी है और वो डेवलप नहीं है, तब हम क्या करते हैं, ड्राइवर इनिशिएट करते हैं। जैसे आपको होम पेज की टेस्टिंग करनी है, जैसे बी की टेस्टिंग करनी है, तो जब तक आप लॉगिन नहीं कर पाओगे तब तक आप बी पेज पे पहुँच नहीं पाओगे। तो एक इनडायरेक्टली एक ड्राइवर इंस्टॉल किया जाता है, एक ऐसा सॉफ्टवेयर, डमी सॉफ्टवेयर, जिसके थ्रू आप अपने कंपोनेंट पर मूव करते हो, तो वो हो जाएगा ड्राइवर वाला। और अब इसके बाद दूसरा एग्जांपल लेके चलते हैं, जैसे लॉगिन पेज है आपका, लॉगिन पेज आपकी टेस्टिंग करनी है आपको कि वो होम पेज पर राउट कर रहा है या नहीं कर रहा। तो अभी होम पेज डेवलप नहीं हुआ है, तो होम पेज जहाँ डेवलप नहीं हुआ उसकी जगह हम एक सॉफ्टवेयर स्टब को डाल देते हैं। जब भी लॉगिन फंक्शनैलिटी सही वर्क करेगी तो वो स्टब के ऊपर राउट करेगा। तो इस तरीके से स्टब और ड्राइवर वर्क करते हैं। स्टब के ऊपर प्रोसेस चलता है तो software component to be tested, और driver it calls a component which needs to be tested. यहाँ पे कॉलिंग हो रही है ड्राइवर की बी के द्वारा। तो ये बेसिकली डिफरेंस होता है स्टब और ड्राइवर के बीच में। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको ध्यान रखिएगा। सेकंड पॉइंट है आपका इंटीग्रेशन टेस्टिंग। कंपोनेंट टेस्टिंग के बाद आता है integration. Integration testing after perform की जाती है, सीधी सी बात है कंपोनेंट टेस्टिंग के अंदर। इसके अंदर दो डिफरेंट डिफरेंट मॉड्यूल की इंडिविजुअल टेस्टिंग ना करके उनकी कम्युनिकेशन की टेस्टिंग करी जाती है, तो वो इंटीग्रेशन टेस्टिंग कहलाता है। तो testing involve communication between components, not individual components. Individual components की टेस्टिंग तो कंपोनेंट टेस्टिंग के अंदर हो चुकी है, अब उनकी दो कंपोनेंट्स की आपस में इंटरेक्शन की टेस्टिंग करनी इंटीग्रेशन टेस्टिंग कहलाती है। परफॉर्मेंस टेस्टिंग भी इसी का पार्ट हो सकता है इंटीग्रेशन टेस्टिंग का। अब इसके अंदर इंटीग्रेशन दो तरीके से हम जनरली देखने को मिलती है, एक होती है बिग बैंग और दूसरी होती है इंक्रीमेंटल। अब इनको हम समझते हैं बिग बैंग क्या होता है और इंक्रीमेंटल क्या होता है। तो इंटीग्रेशन का फर्स्ट वाला पार्ट बिग बैंग थ्योरी को हम कवर करेंगे। तो बिग बैंग कंपोनेंट क्या कहता है कि ऑल कंपोनेंट एक साथ ही क्लब कर दिए जाते हैं और एक इंटीग्रेटेड फॉर्म एनवायरनमेंट बना दिया जाता है। अब इसकी वजह से क्या हो जाता है, देखो कोई भी चीज अधूरी ये सब पड़ी है, कंपोनेंट वन कंपोनेंट टू, इन सब की अलग अलग टेस्टिंग हो चुकी है, अब उनको एक साथ ही एक बार में ही डाल दिया गया है, तो उससे ना घोचमोच हो जाती है, टाइम कंज्यूमिंग हो जाती है, ट्रेसेस करना औखा हो जाता है कि कहाँ पे बग मिल सकते हैं, डीबगिंग करनी डिफिकल्ट हो जाती है। तो ये बेसिकली फ्लो होता है बिग बैंग का। तो इसी चीज को दूर किया था दूसरे वाले ने। तो all component are integrated simultaneously, all feature are integration at a one time, एक ही बार में सबको डाल दिया जाता है। अब इसके डिसएडवांटेज साफ साफ पता लग ही रहा है कि टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है, डीबगिंग करना, टेस्टिंग करना, लेकिन डिफिकल्ट हो जाता है ट्रेसेस करना कि कहाँ किस कंपोनेंट की वजह से क्या बग आया है इंटीग्रेशन के अंदर। तो ये बेसिकली डिसएडवांटेज रहती है बिग बैंग की। सेकंड आता है इंक्रीमेंटल। अब इंक्रीमेंटल को भी दो तरीके से अप्रोच में डाला गया है कि इंक्रीमेंटल का मतलब होता है एक कंपोनेंट उठाया, उसको दूसरे कंपोनेंट के साथ जोड़ दिया, फिर दोनों कंपोनेंट को उठाया, फिर तीसरा कंपोनेंट, फिर तीसरा, फिर इस तरीके से आप इंक्रीमेंट एक बाय एक स्टेप की टेस्टिंग करते करते कंपोनेंट की कंबाइन करते करते अपना सॉफ्टवेयर को बनाते हो। रियल टाइम में यही यूज अप्रोच की जाती है।
तो all component are integrated one by one, testing carried out each after each step. जैसे एक मॉड्यूल वन था, मॉड्यूल वन के साथ मॉड्यूल टू और मॉड्यूल थ्री की इंटीग्रेशन करी, अब इन पूरी कंपोनेंट, इस पूरे इंटीग्रेटेड एनवायरनमेंट की टेस्टिंग करी जाएगी। फिर मॉड्यूल टू के अंदर मॉड्यूल थ्री, फोर और फाइव की और सिक्स और सेवन की, अब इसके बाद इस पूरी इंटीग्रेटेड मॉड्यूल की टेस्टिंग करी जाएगी। तो इस तरीके से आप टेस्टिंग देखने को मिलती है। अब इसके दो अप्रोचेस से हम देखने को मिलती है इंक्रीमेंटल के, या तो टॉप डाउन अप्रोच से या बॉटम अप अप्रोच से। टॉप डाउन मतलब बड़े मॉड्यूल को उठाते हैं और उसके साथ छोटे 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 मॉड्यूल्स को इंटीग्रेट करते रहते हैं, तो वो होता है टॉप डाउन अप्रोच। लेकिन बॉटम अप में क्या होता है कि छोटे मॉड्यूल को पहले उठाते हैं और उसको बड़े बड़े मॉड्यूल के साथ इंटीग्रेट करना स्टार्ट करते हैं। ये इस तरीके से चलती है, ये इस तरीके से चलता है, इसलिए इसलिए एरो भी दे रखी है मैंने, ठीक है। ये तो था बॉटम अप अप्रोच और ये टॉप डाउन अप्रोच। अब इसकी डिसएडवांटेज क्या है, पहले इसकी टेस्टिंग होएगी, फिर इन तीनों की टेस्टिंग होएगी, फिर उन सब की टेस्टिंग होएगी, तो और इसी तरीके से पहले इन छोटे वालों की टेस्टिंग होएगी, फिर इनकी टेस्टिंग होएगी, फिर इसकी टेस्टिंग होएगी, तो थोड़ा सा टाइम लग रहा है। और दूसरा, अगर बीच में कुछ भी गड़बड़ आ जाती है, कुछ भी डेवलप नहीं हो पाता कोई मॉड्यूल, तो स्टब ड्राइवर का यूज आने वाला है भाई, तो ऑब्वियसली बात है। जैसे मैंने स्टब ड्राइवर क्या होता है उसके बारे में बताया था, तो टाइम कंज्यूमिंग होते हैं since stub driver have to be developed, ताकि अगर मॉड्यूल तैयार ना हो रखा हो तो। थर्ड है हमारा सिस्टम टेस्टिंग। दो हम कवर कर चुके हैं, कंपोनेंट और इंटीग्रेशन। अब हम करेंगे सिस्टम टेस्टिंग थर्ड पार्ट। तो सिस्टम टेस्टिंग क्या होता है, ये डायग्राम से मैंने समझा रखा है कि सबसे पहले यूनिट टेस्टिंग या कंपोनेंट टेस्टिंग, इंटीग्रेशन हो गई, अब हम सिस्टम को कवर करेंगे, और लास्ट आता है एक्सेप्टेंस टेस्टिंग। तो सिस्टम टेस्टिंग क्या होता है कि होल जो प्रोडक्ट है उसकी टेस्टिंग करी जाती है और पूरे प्रोडक्ट की एक ये फाइनल टेस्टिंग भी मानी जाती है ऑन द डेवलपर बिहाफ और द टेस्टर बिहाफ। इसके बाद सिर्फ यूजर की एक्सेप्टेंस के केसेस होते हैं उसकी टेस्टिंग करी जाती है, यूजर को कस्टमर को प्रोवाइड करके या फिर खुद लेवल से टेस्टिंग करी जाती है, वो एक्सेप्टेंस टेस्टिंग का पार्ट है। तो ये लास्ट स्टेप है टेस्टिंग का। तो system testing is concern with behaviour of the whole system और प्रोडक्ट। पूरी टेस्टिंग करी जाती है होल सिस्टम की। System testing is often the final test on the behalf of dev or test to verify that system meets the requirement. Testing focus on individual as the whole system. ठीक है, testing is done in the controlled prod like environment. एक प्रोड की तरह एनवायरनमेंट बनाते हैं, उसके अंदर टेस्टिंग करी जाती है। ऐसे एक्सेप्टेंस के अंदर भी प्रोड के अंदर, प्रोड के जैसे एनवायरनमेंट के अंदर, जिसको हम प्री प्रोड बोल सकते हैं, तो उसके अंदर टेस्टिंग करी जाती है। Involve generally with the requirement doc and the use cases. जो भी रिक्वायरमेंट के डॉक्यूमेंट होते हैं, यूज केसेस होते हैं, पूरी इंटीग्रेटेड फंक्शनैलिटी होती है, सब इसके साथ ही इन्वॉल्व रहती है, उसको कंप्लीट इसके अंदर टेस्टिंग करी जाती है इस सिस्टम टेस्टिंग मॉड्यूल के अंदर। लास्ट आता है एक्सेप्टेंस टेस्टिंग, जो बिल्कुल लास्ट स्टेज है। After system testing system is delivered to the user या कस्टमर। अब कस्टमर के पास कस्टमर टेस्ट करता है या फिर एक टेस्टर की छोटी हाई लेवल वाली टीम होती है वो उसको टेस्ट कर सकती है। जिसके अंदर की जाती है वो प्रोडक्शन जैसे एनवायरनमेंट के अंदर की जाती है। मेनली ऊपर ऊपर की फंक्शनैलिटी, कोडिंग के अंदर ना जाके सिर्फ ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग करी जाती है। कस्टमर से वेरीफाई कराया जाता है कि उसकी रिक्वायरमेंट मीट करी गई है या नहीं करी गई। तो ये बेसिकली इसका पार्ट होते हैं।
तो आफ्टर सिस्टम टेस्टिंग यही मैंने लिखा हुआ, testing is done on the similar environment products, black box testing involve होती है, कस्टमर वेरीफाई करता है, एक्सेप्टेंस रिक्वायरमेंट मैटर नॉट। अब इसको भी तीन तरीके की एक्सेप्टेंस माना गया है, एक कंपाइलेंस, ऑपरेशनल और यूजर। यूजर मतलब अल्फा और बीटा दो तरीके से। कंपाइलेंस मतलब जो रिक्वायरमेंट के डॉक्यूमेंट्स है उनको मीट करा है या नहीं करा, कॉन्फ्लुएंस के जो डॉक्यूमेंट्स बनाए हैं, जीरा के अंदर टेस्ट केसेस करे हैं लिखे हैं, वो सब कंपाइलेंस मतलब जो उनकी रूल रेगुलेशन को फॉलो किया है या नहीं किया। सेकंड ऑपरेशनल, जो ऑपरेशन ये परफॉर्म करने वाला है उस ऑपरेशन की बेसिस पे रिक्वायरमेंट मीट हुई है या नहीं है, तो वो ऑपरेशनल एक्सेप्टेंस कहती है। थर्ड होता है फाइनल यूजर, कि यूजर के पर्सपेक्टिव से सोच के टेस्टिंग करी जाती है। जब अगर कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में सिर्फ कंपनी के बंदे करते तो वो अल्फा टेस्टिंग, अगर कस्टमर खुद से टेस्ट करता है तो वो बीटा टेस्टिंग कहलाती है। तो ये फाइनली एक्सेप्टेंस टेस्टिंग होती है। इस तरीके से आपका ये वाला टॉपिक भी खत्म हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना ना भूलिए, सब्सक्राइब कर दिएगा मेरे चैनल को। Bye bye till the next video guys.